जी नमस्कार, मेरा नाम सनी श्रीवास्तव, स्वागत है आपका teachers adda247 के यूट्यूब चैनल पे। हाजिर हूं मैं आपके सामने आज की क्लास के साथ, और आज की क्लास में हम लोग आपके साथ चर्चा करने वाले हैं DSSSB TGT SST के लिए, और DSSSB में ही जो जनरल अवेयरनेस का सेक्शन आता है उसके लिए, साथ ही साथ Bihar public service commission teaching recruitment teaching recruitment exam six to eight और नाइन टेन में अगर आप एसएसटी ऑप्ट कर रहे हैं और आपने उसमें से हिस्ट्री चूज किया हुआ है एक सब्जेक्ट, और बिहार स्टेट में अगर आप लेवल वन की तैयारी कर रहे हैं यानी वर्ग नौ दस की तैयारी कर रहे हैं और आपने एसएसटी लिया हुआ है, सोशल साइंस लिया हुआ है उसके लिए, ठीक है। तो जो लोग एक से पाँच या छः से आठ या जनरल पेपर के लिए प्रिपरेशन कर रहे थे या चाह रहे थे वो भी ये क्लास देख सकते हैं। तो सब लोग ये क्लास देख सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। <clears throat> ठीक है, चलिएगा तो एक बार फटाफट सारे लोग आ जाइएगा। <clears throat> एक बार सारे लोग आ जाइएगा तो हम अपनी बातचीत करते हैं स्टार्ट। ठीक है, क्लियर है? आवाज आवाज सब क्लियर है? बताइए, बोलिएगा। <clears throat> वॉइस कम आ रही है, क्या हो गया? वॉइस कम जा रही है बच्चे कह रहे हैं। सिक्स टू एट में हिस्ट्री का कौन सा पार्ट आएगा? बेटा चारों आते हैं, पहले ही दो सब्जेक्ट है उसमें भी तुमको पार्ट चाहिए, मतलब हद ही हो गई एकदम से। बताओ एक बार, आवाज वाज क्लियर है? बताना जरा, अब ठीक है आवाज? बोलिए। चलो, तो अगर आप आ गए हो, जुड़ गए हो, तो हम लोग अपनी आज की क्लास करते हैं स्टार्ट। ठीक है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आपका आपकी स्क्रीन पे ये रहा, क्या कह रहा है? भारत में बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? भारत में बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? आपके सामने ऑप्शन है Lord Clive, Warren Hastings, Cornwallis या फिर Dalhousie. Who was the first governor general of Bengal in India? कल ही आपको पढ़ाया है, कल ही आपको पढ़ाया। हाँ बेटा, मॉडर्न इंडिया की क्लास है, अभी मॉडर्न इंडिया ही चल रहा है ना। बताइए, बताओ, जवाब दो।
तो option number B Warren Hastings. Warren Hastings बिल्कुल ठीक, कल आपको पढ़ाया था 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से क्या किया जाएगा, बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल कहा जाएगा। अगर क्वेश्चन में यह पूछा होता कि बंगाल का प्रथम गवर्नर, तो हम जवाब देते रॉबर्ट क्लाइव। तब हम जवाब क्या देते? रॉबर्ट क्लाइव। और जब पूछा गया बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल, तो हमारा जवाब क्या हो जाएगा? वॉरेन हेस्टिंग्स। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में इनके शासन के सही अनुक्रम को लगाना है आपको। Warren Hastings, Dalhousie, Wellesley, Cornwallis. तो करेक्ट सीक्वेंस बना, बनाना है आपको इन चारों ही गवर्नर जनरल का। अब कई बार जब ऐसा सवाल आता है तो लोग क्या करते हैं, वो सन याद करने की कोशिश करते हैं कि कौन सा गवर्नर जनरल कब आया कब गया। लेकिन अगर आपको इंसिडेंटेड इंसिडेंसेस पता हैं, अगर आपको उनका क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर पता है कि पहले कौन सी घटना हुई, कब दूसरी घटना होगी, कब क्या होगा, आप तब भी आंसर लगा सकते हैं। आपको कोई ईयर याद करने की आवश्यकता नहीं है। तो एक प्रयास करके देखिए कि क्या आप ये कर पा रहे हैं। Warren Hastings, Dalhousie, Wellesley, Cornwallis, क्या हो जाएगा जवाब? What should be the right answer? हाँ बेटा, शुभ संध्या, नमस्कार। चलो फटाफट आ जाओ सारे लोग। तो Warren Hastings, Dalhousie, Wellesley, Cornwallis, what should be the right answer? क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर? चलो कोई सी बता रहा है। देखो एक बात तो तय है, वॉरेन हेस्टिंग्स क्या है, प्रथम गवर्नर जनरल है, तो ये पहले नंबर पे आएगा। इसका मतलब ए नहीं होगा और ये नहीं होगा। ठीक है, ए के बाद दूसरे नंबर पे चार तुमको यहां भी दिख रहा है, यहां भी दिख रहा है, तो एक के बाद तो चार आने वाला है, इसका मतलब फिर कॉर्नवॉलिस आएगा। तुमने पढ़ा भी है कॉर्नवॉलिस ने 1793 में क्या किया था, स्थायी बंदोबस्त शुरू किया था। क्या शुरू किया था? स्थायी बंदोबस्त शुरू किया। और तुमने अभी पढ़ा वॉरेन हेस्टिंग्स क्या था, प्रथम गवर्नर जनरल था, प्रथम गवर्नर जनरल था, और ये 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से हुआ था, है ना। और फिर तीन पहले आएगा या दो पहले आएगा, तो वेलेजली जो है वो सहायक संधि शुरू किया था, ये तुम पढ़े हो। और सहायक संधि सबसे पहले हुई थी हैदराबाद के साथ 1798 में, तो इसका मतलब तीन फिर आएगा, तो तीन यहां है, दो यहां है, आंसर क्या हो जाएगा सी। आंसर क्या हो जाएगा सी। डलहौजी जो था वो 1848 से 56 तक था, और ये विलय की नीति लाएगा अपने साथ। ठीक है, तो answer to this question is option number C. ठीक है, अगला सवाल देखो, सिराजुद्दौला कब फोर्ट विलियम्स पर कब्जा कर लिया था? सिराजुद्दौला ने कब फोर्ट विलियम्स पे कब्जा कर लिया था? ठीक है, बताइए। सिराजुद्दौला ने कब जो है वो फोर्ट विलियम पे कब्जा किया था? कल ही पढ़ाया है आपको। तो 1756, 57, 58, 59 कब किया था? बिल्कुल ठीक, शाबाश। तारीख थी ट्वेंटियथ जून 1756। फोर्ट विलियम यानी कलकत्ता पर कब्जा करेगा और कलकत्ता का नाम बदल के क्या कर देगा? अलीनगर कर देगा। और इसके ठीक एक साल बाद यानी ट्वेंटी थर्ड जून 1757 को प्लासी का बैटल हो जाएगा, प्लासी का बैटल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना, इनमें से कौन कर्नल क्लाइव के सियार के रूप में या गीदड़ के रूप में या गधे के रूप में जाना जाता है? क्लाइव का गधा किसे कहा गया? डंकी ऑफ क्लाइव या जैकॉल ऑफ क्लाइव? बताओ। सर चालीस नंबर वाली क्लास है। हाँ बेटा, वो लोग भी देखेंगे। Mir Jafar, Jagat Seth, Manik Chand, Amin Chand, which of the following is known as as Colonel Clive's jackal? Mir Jafar, Jagat Seth, Manik Chand, Ami Chand. ठीक है, ये question DSSSB PGT history में आया था, टीजीटी में भी पूछा जा सकता है, DSSSB में पूछा जा सकता है। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा मीर जाफर, है ना। पर्सिवल स्पीयर नाम के राइटर थे जिन्होंने बोला कि ये तो उसका क्या था, गधा था। ठीक है, अगला देखिएगा, मीर कासिम ने अपनी राजधानी को मुर्शिदाबाद से कहां भेज दिया था? बर्दवान भेजा था, लखनौती, मुंगेर या फिर मिदनापुर? बताइए। तो मीर कासिम ने अपनी जो है वो राजधानी कहां से कहां शिफ्ट की थी? मैंने आपको बताया था कि मुगलों के टाइम पर बंगाल सूबा हुआ करता था, तो उसकी कैपिटल ढाका थी। जब मुर्शीद कुली खान बंगाल के स्वतंत्र राज्य का संस्थापक बना तो उसने अपनी कैपिटल कहां शिफ्ट कर दी? मुर्शिदाबाद। और अब मुर्शिदाबाद से शिफ्ट होकर कहां गई? मुर्शिदाबाद से शिफ्ट होकर कहां गई? बिल्कुल ठीक, option number C Munger, option number C Munger. Munger से वापस ढाका जाएगी और ढाका से फिर कहां आएगी? कलकत्ता। ढाका से फिर कहां आ जाएगी? कलकत्ता। ठीक है, अगला देखिएगा, नेक्स्ट।
देखो, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में निम्नलिखित में कौन सा कथन असत्य है बताना है। नॉट ट्रू है, ध्यान से पढ़ना, नॉट ट्रू है। स्टेटमेंट का क्वेश्चन आते ही तुम लोगों को बुखार चढ़ जाता है, ध्यान से पढ़ना। क्या कह रहा है, 1609 ईस्वी में कैप्टन हॉकिंस सूरत फैक्ट्री खोलने की अनुमति लेने के इरादे से जहांगीर के दरबार में आया। In 1609 AD Captain Hawkins came to Jahangir's court with the intention of seeking permission to open a factory in Surat. यानी वो सूरत में फैक्ट्री ओपन करने के लिए आया था, ठीक है। फिर कह रहा है, फिर कह रहा है जहांगीर ने पहले तो अनुमति दे दी, परंतु बाद में पुर्तगालियों के दबाव में आकर मना कर दिया। फिर कह रहा है जब अंग्रेजों ने स्वाली के पुर्तगाली बेड़े को हरा दिया तब जहांगीर ने अंग्रेजों के हित में फरमान जारी किया। अंग्रेजों के हित में क्या किया, फरमान जारी किया। फिर उसने एक इशू किया, Jahangir issued a decree against the British, ठीक है। और फिर कह रहा है पुर्तगाली बेड़ा टॉमस रो के नेतृत्व में हराया गया था। The Portuguese fleet led by Thomas Roe was defeated. बताओ क्या हो जाएगा जवाब? तो answer to this question is option number D, पुर्तगाली बेड़ा टॉमस रो के नेतृत्व में क्या किया गया था, हराया गया था। नहीं, टॉमस रो ने नहीं हराया था। स्वाली की लड़ाई में जो अंग्रेज कैप्टन था, स्वाली की लड़ाई कब हुई थी, 1612 या 1112 भी बोला जाता है। इसमें जो ब्रिटिश कमांडर था, ब्रिटिश कमांडर जो था उसका नाम था थॉमस बेस्ट, ठीक। उसका नाम क्या था, थॉमस बेस्ट नाम था, ठीक है, थॉमस बेस्ट नाम था। क्लियर है। तो इसने क्या कर दिया था, हरा दिया था, ठीक। बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, बीपीएससी में भी आया हुआ है, ठीक, DSSSB में भी पूछा गया है। अगला देखो, फ्रांसीसियों द्वारा मद्रास अंग्रेजों को वापस लौटाया गया। फ्रांसीसियों के द्वारा मद्रास अंग्रेजों को वापस लौटाया गया एक्स ला शैपल की संधि के द्वारा, पौंडीचेरी की संधि के द्वारा, सालबाई की संधि के द्वारा या फिर मंगलौर की संधि के द्वारा। बताइए क्या हो जाएगा? बेटा मैंने देखा नहीं है, अभी देख लूंगा, भी मालूम नहीं है मुझे। 1608 में आया था ना सर, नहीं, यहां कह रहा है कि 1609 में कैप्टन हॉकिंस सूरत में फैक्ट्री खोलने की अनुमति के इरादे से जहांगीर के दरबार में आया था। हाँ यार 1608 में आया था, 1608 में आया था। ठीक है, ठीक है, ये मुझे लग रहा है मिसप्रिंट हो गया होगा क्योंकि ये तो क्लियर कट गलत है ना। थॉमस रो के नेतृत्व में नहीं हराया गया था, थॉमस बेस्ट के नेतृत्व में हराया गया था। ठीक है, मिसप्रिंट हो गया होगा, गलत छप गया होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा एक्स लॉ शैपल की संधि। एक्स लॉ शैपल की जो संधि थी ये प्रथम आंग्ल फ्रांसीसी युद्ध के बाद हुई थी, युद्ध के पश्चात हुई थी। ठीक है, फ्रांस में ये ट्रीटी साइन हुई। ऑस्ट्रिया के जब सक्सेशन का मामला आया तो ऑस्ट्रिया के सक्सेशन में फ्रांस चाहता था कि हमारे लोग बैठें और ब्रिटेन चाहता था कि उनके हित को साधने वाले लोग बैठें। नतीजा होगा ऑस्ट्रिया के सक्सेशन को लेकर ब्रिटेन और फ्रांस के बीच में एक झगड़ा शुरू हो जाएगा, सेवन इयर्स ऑफ वॉर शुरू हो जाएगा, सॉरी एक झगड़ा वहां पे शुरू हो जाएगा। जैसे ही यूरोप में झगड़ा शुरू हुआ तो भारत में ये चूंकि दोनों कंपनियां थीं तो इन्होंने भारत में भी झगड़ा शुरू कर दिया। तो फर्स्ट एंग्लो फ्रेंच वॉर का जो रीजन माना जाता है वो रीजन माना जाता है ऑस्ट्रियन सक्सेशन का डिस्प्यूट। और इस वॉर के बाद दोनों के बीच में ट्रीटी साइन होगी और वो ट्रीटी कौन सी ट्रीटी होगी? एक्स लॉ शैपल। इससे कहा जाएगा कि एक दूसरे के इलाके वापस कर दो, तो फ्रांसीसी जो है मद्रास अंग्रेजों को वापस कर देते हैं। ठीक है, तो answer to this question is option number A. Next देखिएगा, निम्नलिखित में किसने टीपू सुल्तान के विरुद्ध निजाम एवं मराठों के साथ त्रिपक्षीय संधि संपन्न की थी? Who among the following concluded a tripartite treaty with Nizam and Marathas against Tipu Sultan? बताइए बताइए बेटा, यूपी का ईडब्ल्यूएस बिहार में कैसे लागू हो सकता है? मतलब बताइएगा।
तो मराठा, अंग्रेज और निजाम, है ना, मराठा, निजाम और ब्रिटिश वर्सेस टीपू सुल्तान। ये जो त्रिगुट बना ये कौन बनाएगा? तो ये बनाएगा कॉर्नवॉलिस। कौन बनाएगा? कॉर्नवॉलिस, ठीक है। और ये कब होगा? ये होगा थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर में, जो कि चला था 1790 से 92 तक। इसी वॉर में कॉर्नवॉलिस टीपू को हरा देगा और एक ट्रीटी साइन होगी जिसे बोला जाएगा ट्रीटी ऑफ श्रीरंगपट्टनम या सेरिंगापट्टनम। श्रीरंगपट्टनम, श्रीरंगपट्टनम की संधि होगी। किसके किसके बीच? टीपू और कॉर्नवॉलिस के बीच। और टीपू और कॉर्नवॉलिस के बीच जब यह संधि होती है तो कॉर्नवॉलिस यहां पर बोलता है कि हमने अपने एनिमीज को बिना पावरफुल बनाए हुए, हमने अपने दोस्तों को बिना पावरफुल बनाए हुए अपने दुश्मनों को क्या किया है, कमजोर किया। हमने अपने शत्रुओं को कमजोर किया और दोस्तों को हमने कोई पावरफुल बनने नहीं दिया, है ना। ये स्टेटमेंट भी इसका इसी के बाद आता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित घटनाओं में सही तिथि क्रम बताना है, ठीक है। निम्नलिखित घटनाओं को सही तिथि क्रम में व्यवस्थित करना है। Arrange the following events in the correct chronological order. Correct chronological order क्या कह रहा है भाई? कह रहा है मीर जाफर की मृत्यु, बक्सर का युद्ध, ब्लैक होल की घटना, इलाहाबाद की संधि, क्लाइव की कलकत्ता के गवर्नर के रूप में अपना प्रथम कार्यकाल पूरा कर इंग्लैंड वापसी, और फिर कह रहा है अधोलिखित कूटों से उत्तर दीजिए। क्लाइव जब पहली बार इंग्लैंड वापस गया, treaty of Allahabad, black hole incident, battle of Buxar, death of Mir Jafar. बताओ क्या होगा आंसर? अब मान लो कि तुमको इसमें सन नहीं याद है, डेट नहीं याद है, भाई जाहिर सी बात है नहीं याद होगा, लेकिन अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे तो आप एक चीज समझ जाएंगे। क्या? इलाहाबाद की संधि ये सबसे आखिर में होगी, क्योंकि इलाहाबाद की संधि से पहले मीर जाफर की डेथ हो गई थी और नज्म उद्दौला क्या बन गया था, बंगाल का नवाब बन गया था। और मैंने आपको पढ़ाया भी है कि नज्म उद्दौला दीवानी का अधिकार जब मिला उस उस समय बंगाल का नवाब नज्म उद्दौला था। तो ये सबसे आखिरी में हुई और इससे पहले मीर जाफर की डेथ होगी।
इससे पहले क्या होगा, मीर जाफर की डेथ होगी। यानी अगर पीछे से शुरू करें तो सबसे पहले नंबर, सबसे लास्ट में चार आना चाहिए, उसके पहले एक आना चाहिए। तो चार के पहले तीन है, ये होगा नहीं। चार यहां है नहीं, होगा नहीं। चार के पहले एक है, हाँ है, बिल्कुल है, आपको आपका आंसर मिल जाएगा, आपको आपका आंसर मिल जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी। ठीक है, आंसर नंबर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है भाई, नेक्स्ट में क्या कह रहा है, नेक्स्ट में निम्न में से कौन सा एक कथन सहायक संधि के संबंध में सत्य नहीं है? सहायक संधि के संबंध में सत्य नहीं है, बताइए जरा। सब्सिडरी अलायंस ट्रीटी के बारे में बताना है, सब्सिडरी अलायंस ट्रीटी के बारे में बताना है। सहायक संधि ब्रिटिश साम्राज्य के विस्तार का एक महत्वपूर्ण चतुर कदम था। The subsidiary treaty was an important smart step in the expansion of British empire. सहायक संधि अंग्रेजों तथा देशी राजाओं के मध्य थी। फिर कह रहा है देशी राजाओं ने अंग्रेज दूतों रेजिडेंट्स को अपने राज्य में रहने की अनुमति नहीं दी थी। और फिर कह रहा है देशी राजाओं ने उनके राज्य में रहने वाली अंग्रेजी सेना के व्यय उठाने को स्वीकार किया था। बताइए, तो कह रहा है सब्सिडरी ट्रीटी इंपॉर्टेंट स्टेप थी, बिल्कुल सही बात है। Subsidiary treaty was between the British and the native kings, बिल्कुल ठीक है। तीसरा कह रहा है देसी राजाओं ने अंग्रेज दूतों को अपने राज्य में रहने की अनुमति नहीं दी थी। वो अनुमति अनुमति नहीं देंगे, रेजिडेंट को भेजा जाएगा। दो चीजें बताई थी ना आपको, रेजिडेंट एंड रेजिमेंट। रेजिडेंट और रेजिमेंट दोनों ही दिए जाएंगे। रेजिमेंट का खर्चा उठाना पड़ेगा, रेजिडेंट की सैलरी प्रोवाइड करनी पड़ेगी, है ना। चलो, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, option number C, option number C. अगला देखो, निम्नलिखित में कौन सा यूरोपीय युद्ध प्रथम कर्नाटक युद्ध के प्रारंभ होने के लिए उत्तरदायी था? कौन सा यूरोपियन युद्ध जो था वो फर्स्ट कर्नाटिक वॉर के प्रारंभ होने के लिए उत्तरदायी था? बेटा CTET की आंसर की अभी देख लेता हूं, अब ये क्लास कर लो, क्लास के बाद देख लूंगा, ठीक है, क्लास के बाद देख लूंगा, अभी इसको तो पढ़ लो जो पढ़ा रहे हैं। तो सप्तवर्षीय युद्ध, ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार का युद्ध, गुलाबों का युद्ध या फिर तीस वर्षीय युद्ध, बताओ। तो फर्स्ट कर्नाटिक वॉर का कारण क्या था, अभी पढ़ाया आपको। फर्स्ट कर्नाटिक वॉर का कारण क्या था, अभी पढ़ाया आपको। क्या कारण था? ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार का युद्ध, वॉर ऑफ ऑस्ट्रियन सक्सेशन, ठीक है। अगला देखिएगा, निम्नांक निम्नांकित में से मद्रास का वह कौन गवर्नर था जिसने टीपू सुल्तान के साथ मंगलौर की संधि की थी? बताओ। अब ये मैंने आपको पढ़ाते समय मैंने नाम लिया था, एक स्टेटमेंट भी बताया था कि ये स्टेटमेंट बोला गया था। देखता हूं कितने लोगों को याद है, बताइए जरा। तो Lord <coughs> Lord Harris, Hamilton, Macartney, Stephenson, बताओ। What should be the right answer? Twelve का आंसर क्या हो जाएगा? याद है? जवाब तो दो। बहुत सारे लोग बी बोल रहे हैं, कुछ लोग सी बोल रहे हैं। बहुत बढ़िया, जितने लोग सी बोले बिल्कुल सही हैं। क्या बताया था? इस समय मंगलौर की जो ट्रीटी साइन हुई थी, इस समय जो गवर्नर जनरल था सेकंड एंग्लो मैसूर के टाइम, सेकंड एंग्लो मैसूर, इसके टाइम पर गवर्नर जनरल कौन था? कॉर्नवॉलिस। गवर्नर जनरल कौन था? कॉर्नवॉलिस। और याद करिए कॉर्नवॉलिस ने क्या कहा था? ये लॉर्ड मैकॉर्टनी कैसा आदमी है, मैं जानता हूं कि इस संधि के बाद वो जितनी चीजें जीता है उसको फिर से खो देगा, चिल्लाता है ना उसके ऊपर, ठीक है। तो मैकॉर्टनी और टीपू के बीच साइन हुआ था। अगला है, निम्नलिखित में से किस यूरोपीय कंपनी ने बंगाल की खाड़ी में समुद्री डकैती करने के लिए हुगली में अपना बेस बनाया था? पुर्तगाली, डच, अंग्रेज, फ्रांसीसी। बताओ। ये क्वेश्चन बीपीएससी में भी आया हुआ है प्रीवियस ईयर में, और DSSSB में भी पूछा गया है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। एक सेकंड यार, पीछे वाले में एक दिक्कत गड़बड़ हो गई। हेस्टिंग्स बोला था, Warren Hastings, Warren Hastings, Warren Hastings ने बोला था। कॉर्नवॉलिस तो थर्ड वाले में था ना, कॉर्नवॉलिस थर्ड वाले में था। तो हुगली में किसने बनाया था? पुर्तगालियों ने बनाया था। हुगली को बेस किसने बनाया था? पुर्तगालियों ने बनाया था, ताकि वो बंगाल की खाड़ी में डकैती कर सके। अरब सागर पे उनका ऑलरेडी कंट्रोल था, वो तो खुद को अरब सागर के स्वामी कहते थे, एस्तादो दे इंडिया उनके एम्पायर का नाम था। तो अरब सागर की तरफ तो सूरत और नीचे कोचीन वोचीन की तरफ उनकी पकड़ है। बंगाल की जो खाड़ी थी वहां पे उन्होंने हुगली को अपना क्या बनाया था? सेंटर बनाया था, ठीक है। अगला देखो, किस वर्ष में पश्चिमी तट पर महाप्रांतीय मुख्यालय सूरत से बॉम्बे स्थानांतरित हुआ था? मैंने आपको पढ़ाया था कि सूरत जो है ये क्या था?
हेडक्वार्टर हुआ करता था, अंग्रेजों ने भी इसे हेडक्वार्टर बनाया, पर मैंने आपको बताया था कि सेवनटीन सेंचुरी के एंड तक आते आते सूरत की जगह कौन ले लेगा? बॉम्बे ले लेगा। ठीक, कल मैं पेपर देख रहा था तो मैंने देखा कि DSSSB के पीजीटी हिस्ट्री में ये सवाल आया है। I am sure कि बहुत सारे लोगों ने जवाब नहीं दिया होगा। अब चूंकि पीजीटी में आया है तो हो सकता है कि पीजीटी में दोबारा पूछ दिया जाए, हो सकता है टीजीटी में आ जाए, हो सकता है सिक्स टू एट में आ जाए, हो सकता है पीआरटी में आ जाए, हो सकता है जनरल पेपर में आ जाए, हो सकता है टीजीटी एसएसटी में आ जाए। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको बताइएगा। ठीक है, वैसे मैं इसको पढ़ा चुका हूं आपको 1687 में, 1687 में किया गया था। अगला देखिए, कलकत्ता की स्थापना से पहले बंगाल में अंग्रेजों की सबसे बड़ी बस्ती कौन सी थी? कलकत्ता बनने से पहले सबसे बड़ी बस्ती कौन सी थी बताओ? कासिम बाजार, चटगांव, हुगली, मुर्शिदाबाद। सर मुझे सिक्स टू नाइन एसएसटी के लिए, सिक्स टू नाइन नहीं बेटा, सिक्स टू एट बीपीएससी वाले सेक्शन में जाइएगा, उसमें सोशल साइंस का जो बैच है वो ले लीजिए आप, चाहे नाइन टेन वाला ले लीजिए चाहे सिक्स टू एट वाला ले लीजिए, दोनों साथ में ही पढ़ रहे हैं। ठीक है, क्योंकि दोनों के सिलेबस ऑलमोस्ट सेम है, कहीं कोई बहुत अंतर है नहीं। तो कासिम बाजार, चटगांव, हुगली, मुर्शिदाबाद। तो answer to this question is option number C Hooghly, option number C Hooghly. Next देखो, किस कर्नाटक युद्ध को सेंट थोमे का युद्ध, बड़ा इंपॉर्टेंट बैटल है सेंट थोमे के रूप में स्मरण किया जाता है, किससे रिलेटेड है? कर्नाटिक वॉर्स। कर्नाटिक वॉर्स किसके बीच हुआ था? तो आपको मैंने बताया ये किसके बीच हुआ था, एंग्लो फ्रेंच वॉर बोलते हैं। अब ये टोटल तीन वॉर हुए हैं, तीन वॉर में सेंट थोमे का जो वॉर है वो पहले से रिलेटेड है, दूसरे से रिलेटेड है, तीसरे से रिलेटेड है, बताओ क्या हो जाएगा आंसर?
ठीक है, ये बैटल हुआ था Francis Dupleix, Francis Dupleix versus Moors. Francis Dupleix French commander था और ये ब्रिटिश कमांडर था, है ना। फ्रांसिस डुप्ले को मदद कर रहा था ला बूर्दने, ये इसकी मदद कर रहा था और दोनों मिलके मोर्स को क्या कर देते हैं, हरा देते हैं। और ये जो बैटल हुआ था, ये बैटल किस नाम से जाना गया, सेंट थोमे के नाम से जाना गया। ये होगा फर्स्ट कर्नाटिक वॉर। इसमें जब इसको हराया तो मद्रास पर फ्रेंच लोगों ने क्या कर लिया, कैप्चर कर लिया। लेकिन फिर आपने पढ़ा अभी कि दोनों के बीच में जब ये ट्रीटी हो गई, एक्स ला शैपल की ट्रीटी हो गई, तो मद्रास वापस से अंग्रेजों को दे दिया गया। ठीक, तो किससे रिलेटेड है, फर्स्ट कर्नाटिक वॉर से रिलेटेड है। पीडीएफ मिलेगी इसकी, पीडीएफ बेटा एसएसटी बाय सनी सर के नाम से सर्च कर लेना, वहां पे सारी पीडीएफ जाती है। निम्नलिखित में किसने कहा कि शेर की तरह एक दिन जीना अधिक अच्छा है बनिस्पत बकरे की तरह पूरी उम्र जीने से? बीपीएससी वालों का फेवरेट सवाल है, दो तीन बार पूछे हैं तो हो सकता है आपसे भी पूछ दिया जाए, पता आपको होगा ही, आपने अब तक कई बार इसको सुन लिया होगा। हैदर अली, नाना साहब, टीपू सुल्तान, सिर, सिराजुद्दीन, सिराजुद्दौला होना चाहिए था, सिराजुद्दौला होना चाहिए था, सिराजुद्दौला। बताओ किसने बोला था ये? तो answer to this question is option number C, Tipu Sultan, है ना, टीपू सुल्तान। अगला देखो, डलहौजी के काल में विलय किए गए देसी रियासतों को उनका क्रम लगाना है। डलहौजी की जो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स थी उनमें जिन प्रिंसली स्टेट्स को मर्ज कर लिया गया उनका क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर बनाना है। ठीक, तो सतारा, जैतपुर, बघाट, उदयपुर, लगाइए जरा। तो सतारा, जैतपुर या जैसपुर, बघाट और उदयपुर, क्या होगा जवाब?
हाँ जी अक्कू जी, टेलीग्राम पे। What should be right answer? तो मैंने आपको क्या पढ़ाया है? सतारा, संभलपुर, उदयपुर, नागपुर, झांसी। ये आपके किसमें दे रखा है? एनसीईआरटी में दे रखा है। ये ऑर्डर किसमें दे रखा है? एनसीईआरटी में दे रखा है। पर यहां आप देख रहे हो इसमें से सतारा है, जैतपुर है, बघाट है और फिर क्या है? उदयपुर है। तो फिर कैसे लगेगा? ठीक है, फिर कैसे लगेगा? तो अगर कठिन करना चाहेंगे, एनसीईआरटी के बाहर करना चाहेंगे तो इस तरीके का सवाल दे देंगे। ठीक है, संभलपुर और जो जैतपुर था ये दोनों एक ही सन में हुआ था। ठीक है, ये दोनों एक ही सन में हुआ था, आगे पीछे। तो सतारा, जैतपुर, संभलपुर कह सकते हो। ठीक है, इसके बाद बघाट हुआ है। इसके बाद क्या हुआ है? बघाट हुआ है। बघाट के बाद फिर उदयपुर है। फिर एनसीईआरटी में नागपुर और झांसी दिया हुआ है, लेकिन एक्चुअली में झांसी पहले है और नागपुर बाद में है। ठीक है, झांसी पहले है और नागपुर बाद में है। फिर करौली है और फिर लास्ट में अवध को एक्वायर किया था। हालांकि अवध को विलय की नीति के आधार पर एक्वायर नहीं किया गया था। ठीक है, तो इसका आंसर जो आपका हो जाएगा वो हो जाएगा एक दो तीन चार, ऑप्शन नंबर ए। मैं एक बार लिख देता हूं, विलय की नीति के आधार पर, आधार पर मिलाए गए राज्य, विलय की नीति के आधार पर मिलाए गए राज्य, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के तौर पर, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के तौर पर। ठीक, तो क्या क्या हो जाएगा? सतारा, ठीक है, फिर उसके बाद हो जाएगा संभलपुर, जैतपुर, बघाट, उदयपुर, झांसी, नागपुर। पर याद रखिएगा एनसीईआरटी में नागपुर पहले है, झांसी बाद में है। ठीक है, इसके बाद करौली है, पर करौली का ऑर्डर प्रॉपर पास नहीं हो पाया था तो करौली बच गया था। ठीक, भवानी सर से पूछ लेना, करौली कहीं है वो। ठीक है, और लास्ट में अवध, और अवध को इसके तहत नहीं मिलाया गया था, अवध को कुशासन की रिपोर्ट के आधार पर मिलाया गया था। तो ये वो लिस्ट है जो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के तहत मिलाए गए। और आपकी एनसीईआरटी में जो लिस्ट दी हुई है उसमें दिया हुआ है सतारा, संभलपुर, उदयपुर, नागपुर और झांसी। ठीक, तो भैया जैसा ऑप्शन आए वैसा काम करना। ठीक, जैसा ऑप्शन आए वैसा काम करना। ठीक है, चलो अगला देखो, नेक्स्ट, निम्नलिखित अवध के नवाबों को काल क्रमानुसार आरोही क्रम में व्यवस्थित करिए। अवध के नवाबों का क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर लगाना है। आसफुद्दौला, सादत अली खान, मिर्जा वजीर अली गाजुद्दीन। लगाइए जरा, तो क्या हो जाएगा जवाब? ठीक है, अवध के नवाब जो थे उनका नाम था सादत अली खान और इनको टाइटल दी गई थी बरहान उल मुल्क। इन्होंने एस्टैब्लिश किया था। यहां पे टू कह रहा है, है ना, यहां पे टू कह रहा है, तो ये तो होंगे नहीं, ये तो होंगे नहीं। ठीक है, ठीक है, ठीक है। सादत अली खान के बाद यहां के जो नवाब बने वो सफदरजंग बने। यहां के नवाब कौन बने? सफदरजंग बने। सफदरजंग के बाद जो नवाब बने वो थे शुजा उद दौला, शुजा उद दौला। और शुजा उद दौला के बाद जो नवाब बने उनका नाम था आसफ उद दौला, आसफ उद दौला, जिन्होंने इमाम बाड़ा वाड़ा बनवाया था ना लखनऊ में। ठीक है, तो ये शुरू के चार हैं। ठीक, अब ये क्वेश्चन आया हुआ है और ये क्वेश्चन इतना कठिन नहीं करेंगे, इसका आंसर हो जाएगा बी एक तीन दो चार। या तो आपसे पहला वाला पूछेंगे या तो आपसे लास्ट नवाब पूछेंगे, लास्ट नवाब ऑफ अवध पूछेंगे। कौन था last Nawab of Awadh? Last Nawab of Awadh कौन था? लास्ट नवाब ऑफ अवध कौन था बताओ? यही होता है, जरा सा चार क्वेश्चन कठिन दे दो, जनता कहती है अरे यार ये तो बहुत कठिन हो रहा है मामला, ये सब थोड़ी ना पूछेगा, पूछेगा पानीपत का युद्ध किस सन में हुआ था।
आप देख सकते हो रिशु। नज्मुद्दौला, अरे बांगड़ू दास, नज्मुद्दौला बंगाल का अंतिम नवाब है। हम अवध का पूछ रहे हैं बेटा, अवध का जो अंतिम नवाब था, अभी बोलोगे हाँ हाँ हाँ, वाजिद अली शाह। इसी को कुशासन की रिपोर्ट के आधार पर जब हटाया गया और जिस तरीके का व्यवहार इसके साथ किया गया, इसी की पत्नी थी जिनका नाम था बेगम हजरत महल, और उनका बेटा था जिसका नाम था बिरजिस कादिर। तो अठारह सौ सत्तावन का जब विद्रोह होता है तो अवध की राजधानी थी लखनऊ। लखनऊ से रिवोल्ट कौन किया था? बेगम हजरत महल। और वो क्यों रिवोल्ट की थी? अपने बेटे बिरजिस कादिर को नवाब बनाना चाहती थी। तो अवध का जो अंतिम नवाब था वाजिद अली शाह, इस पर क्वेश्चन आ सकता है या तो पहले वाले पर क्वेश्चन आ सकता है, मुझे नहीं लगता कि इससे ज्यादा आपसे पूछा जाएगा। अगला है बंगाल का सूबेदार जिसकी आज्ञा से फ्रांसीसियों ने 1673 में चंद्रनगर में फैक्ट्री स्थापित की, वो कौन है? वो कौन है बताओ? तो चंद्रनगर में जो फैक्ट्री उसने बनाई थी फ्रांसीसियों ने, वो किससे ली गई थी? मुगल सूबेदार शाइस्ता खान से ली गई थी। हालांकि फैक्ट्री बाद में बनाई गई। फ्रांसीसियों की पहली फैक्ट्री सूरत में बनेगी, है ना, पहली फैक्ट्री सूरत में बनेगी। अगला देखिएगा, भारत में पुर्तगाली बस्तियों का पहला गवर्नर कौन था? Vasco da Gama, Francisco de Almeida, Albuquerque, Nuno da Cunha. Nuno da Cunha, बताओ क्या होगा जवाब? क्या होगा जवाब? प्लस टू के लिए भी है, बिल्कुल है। पुर्तगाली बस्ती का पहला गवर्नर कौन था? तो पुर्तगाली बस्ती का पहला गवर्नर कौन था? फ्रांसिस्को डी अल्मीडा, है ना। ये पहला पुर्तगाली गवर्नर था, पहला पुर्तगाली वॉयसराय, पुर्तगाली वॉयसरॉय, है ना। और इसी ने ब्लू वाटर पॉलिसी चलाई थी, ब्लू वाटर पॉलिसी चलाई थी, ब्लू वाटर पॉलिसी चलाई थी, ठीक है।
ये सवाल बीपीएससी का भी पूछा हुआ सवाल है, ये क्वेश्चन बीपीएससी का भी पूछा हुआ क्वेश्चन है। अगली जब क्लास करेंगे ना तो बीपीएससी में जितने भी क्वेश्चन आए होंगे मॉडर्न इंडिया के, यानी अराइवल ऑफ यूरोपियन कंपनीज से लेकर 1857 के पहले तक के, आज तक जितने भी क्वेश्चन बीपीएससी में पूछे गए हैं वो सब करा दूंगा एक साथ, एक ही क्लास में, ठीक है। तो फ्रांसिस्को डी अल्मीडा हो जाएगा। अगला देखो, नीचे दो वक्तव्य दिए हैं, कह रहा है कि ए को कथन आर को कारण बोला गया है। मीर कासिम ने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थापित की, और आर कह रहा है कि वो अवध के नवाब के साथ निकट संबंध चाहता था। He wanted a close relation with the Nawab of Awadh. तो कह रहा है ए और आर दोनों सत्य है और आर ए की सही व्याख्या है। ए और आर दोनों सत्य है पर सही व्याख्या नहीं है। फिर कह रहा है ए सत्य है आर असत्य है, और फिर कह रहा है आर सत्य है ए असत्य है। बताइए क्या होगा जवाब? What should be the right answer? तो करेक्ट आंसर क्या होगा? पहला कह रहा है मीर कासिम ने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थापित की, बिल्कुल सही बात है। मैंने क्या बताया था आपको CTET की प्रिपरेशन में कि असर्शन और रीजनिंग में सबसे पहले चेक करते हैं दोनों स्टेटमेंट सही है कि नहीं सही है। अगर दोनों स्टेटमेंट सही होता है तो फिर ये देखते हैं दोनों के बीच में क्योंकि का संबंध बन रहा है कि नहीं बन रहा है। तो मुर्शिदाबाद से मुंगेर उसने इसलिए ट्रांसफर नहीं किया था कि उसे अवध के नवाब के साथ निकट संबंध बनाना था। उसने इसलिए शिफ्ट किया था कि अंग्रेज जो है ना उन वो बहुत ज्यादा इंटरफेयर करते थे, तो उसने अंग्रेजों के हस्तक्षेप से बचने के लिए, मुर्शिदाबाद में अंग्रेजों का प्रभाव बहुत था, मीर जाफर ऑलमोस्ट अंग्रेजों के हाथ की कठपुतली था, तो इसलिए जब मीर कासिम नवाब बनेगा तो सबसे पहले अपनी कैपिटल शिफ्ट करेगा कि इन सबों के बीच में रहेंगे नहीं तो बहुत ज्यादा इंटरफेयर होगा नहीं। तो अंग्रेजों के इंटरफेरेंस से बचने के लिए, इसका मतलब है option number C is the right answer. A सही है, आर क्या है, गलत है। अगला सवाल देखो, प्रथम एंग्लो वर्मा युद्ध 1824 से 26 के बाद कौन सी संधि हुई? अराकान की संधि, टेनासेरिस की संधि, रंगून की संधि या फिर यांडुब ट्रीटी?
है द विभोर सिंह गुरुजी चरण स्पर्श बयालीस नंबर, बहुत बढ़िया, शाबाश। 47 मार्क्स आए सुहाना सिंह जी, बहुत बढ़िया, गुड बेटा। चलिए बताइएगा, अराकान की संधि, टेनासेरिस की संधि, रंगून या फिर यांडुब। तो फर्स्ट एंग्लो वर्मा जो वॉर हुआ 1824-26 के बीच में, गवर्नर जनरल इस टाइम पर कौन था? लॉर्ड एमहर्स्ट। गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड एमहर्स्ट। और इसके बाद 1826 में यांडबू की संधि हुई थी, इसी संधि से मणिपुर को स्वतंत्र किया गया था। बर्मा का उस पर होल्ड था तो मणिपुर को फ्री करा लिया गया था, है ना। अगला देखो, फ्रांसिस कैरो ने भारत में पहली फ्रांसीसी फैक्ट्री की स्थापना कब की, कहां की? तो कहां की, इसका तो जवाब मैंने आपको बता दिया, सूरत में। अब आपको बताना कब किया, कब किया। Is there any batch of SST which includes all four parts of SST? आप किसी भी बैच में आएंगे आपको चारों पार्ट मिलेंगे एसएसटी के। हम चारों पार्ट देते हैं, पर मैं उसमें से दो ही पार्ट पढ़ाता हूं। मैं पढ़ाता हूं हिस्ट्री एंड पॉलिटी। कई बार बच्चे हमसे पूछते हैं कि सर आप ज्योग्राफी क्यों नहीं पढ़ाते? बेटा ज्योग्राफी दो कारण है। एक तो हम ज्योग्राफी CTET में पढ़ाते हैं, ठीक है। रीजन क्या है, यहां पर उतना बड़ा सिलेबस नहीं होता है, तो यहाँ तीनों को मैनेज करता हूँ। उसमें भी मेरे को बड़ी दिक्कत होती है तीन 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 सब्जेक्ट को मैनेज करने में। प्लस यहाँ मेरे को एसएसटी की पेडागोजी भी पढ़ानी होती है, तो फिर वो एक आध क्लासेस फिर रिकॉर्डेड जाती हैं। इस बार भी बच्चों को पॉलिटी की क्लास रिकॉर्डेड मिल गई थी। हिस्ट्री पॉलिटी का सिलेबस बड़ा है, मेरे को ये दोनों कवर करना होता है। और ज्योग्राफी टीजीटी लेवल पर CTET से थोड़ी सी डीप आती है, तो मुझे लगता है कि मैं सही न्याय नहीं कर पाऊंगा, इसलिए मैं ज्योग्राफी नहीं पढ़ाता हूं जब मैं टीजीटी पढ़ाता हूं। फ्यूचर में कभी मन किया तो भले पढ़ा लेंगे, पर फिलहाल नहीं, ठीक है। तो हिस्ट्री पॉलिटी पढ़ाता हूं मैं टीजीटी एसएसटी के लेवल पे, ठीक। तो जो लोग बीपीएससी दे रहे होंगे उनको दो सब्जेक्ट लेना है तो वो ले सकते हैं। ज्योग्राफी जीवेश सर पढ़ाते हैं और इकोनॉमिक्स पढ़ाती हैं विम्पी मैम, ठीक। तो फ्रांसिस कैरो ने पहली फैक्ट्री बनाई 1667 एडी में, कहां पर? सूरत में। कहां पर? सूरत में।
ठीक है, ठीक है। अब यहां पर कायदे से ऑप्शन होना चाहिए था 1668, क्योंकि एक्चुअल डेट ये है, एक्चुअल डेट ये है, पर आप देख रहे हो ऑप्शन में वो नहीं है, उसके पास ऑप्शन में एक सन दे रखा है 1667, ठीक है, इसलिए आंसर इसको मान लिया गया था आयोग के द्वारा। करेक्ट आंसर क्या है? करेक्ट आंसर क्या है? 1668, ठीक है। चलिए अगला सवाल है, निम्नलिखित शासकों में कौन सर्वप्रथम सहायक संधि में शामिल हुआ? बताओ। सब्सिडरी ट्रीटी अलायंस में सबसे पहले शामिल होने वाला राज्य कौन सा था? सबसे पहले शामिल होने वाला राज्य कौन सा था बताओ। तो अवध का नवाब, मैसूर का राजा, बाजीराव सेकंड या फिर निजाम अली, बताइए। सहायक संधि में सबसे पहले, सर तो गिव ऑप्शन होगा तो क्या देंगे? नहीं, मैंने बताया आपको कि कई बार ऐसा होता है कि ऑप्शंस इस तरीके के आ जाते हैं कि जो करेक्ट आंसर होता है हमें उसके आसपास का आंसर ढूंढना पड़ता है। तो बिल्कुल ठीक है, 25 का आंसर हो जाएगा निजाम अली। सबसे पहले सहायक संधि पर हस्ताक्षर किसने किया था? हैदराबाद ने किया था, और हैदराबाद के जो राजा होते थे उन्हें निजाम बोला जाता था, ठीक है, तो निजाम अली के द्वारा किया गया था। अगला है, काल कोठरी की घटना को किसने सनसनीखेज बना दिया था? Who sensationalised the black hole incident? Robert Clive, Welrust, Holwell, Watson. पहले पढ़ा चुका हूं आपको, पहले पढ़ा चुका हूं आपको, बताइएगा किसने किया था? Robert Clive, Welrust, Holwell, Watson. तो किसके द्वारा किया गया था? मैंने आपको बताया था ना, H Z Holwell, H Z Holwell. इन्होंने जो बुक लिखी थी उसमें उन्होंने ब्लैक होल ट्रेजेडी को काफी ज्यादा सेंसिटाइज किया था, जबकि एक समकालीन इतिहासकार थे, मैंने ये भी बताया था आपको, एक समकालीन इतिहासकार थे जिनका नाम था गुलाम हुसैन, और इनकी एक बुक है, बुक का नाम है सियार उल मुख्तरीन। इस किताब में इस घटना का उल्लेख नहीं है, इस घटना का उल्लेख नहीं है, जिससे यह समझ में आता है कि हॉलवेल ने जबरदस्ती इस इंसिडेंट को क्या किया, सेंसिटाइज करने की कोशिश की। ठीक है, वॉटसन जो व्यक्ति है ये क्लाइव के साथ, क्लाइव का सहयोगी था और ये प्लासी के युद्ध में क्लाइव के साथ लड़ा भी था। इनफैक्ट एक बार क्लाइव ने इसके जाली सिग्नेचर पे इसका जाली सिग्नेचर भी कर दिया था, फर्जी सिग्नेचर कर दिया था इसका, है ना। वेलरस्ट बाद में गवर्नर बना था थोड़े समय के लिए। अगला है कलकत्ता के फोर्ट विलियम का प्रथम सभापति कौन था? ये भी मैंने आपको बताया है एक्सप्लेनेशन में, बस मुझे देखना है कितने लोगों को याद है। Charles Eyre, John Child, George Oxenden या गेरल्ड अंगियार, बताइए। गेरल्ड अंगियार बताइएगा। What should be the right answer? What should be the right answer? 43 आया एसएसटी में, अच्छा नंबर है बेटा। Option number A Charles Eyre, Fort William का पहला क्या बना था, सभापति, है ना। गेराल्ड अंगियार मैंने आपको बताया था बॉम्बे का पहला गवर्नर और कलकत्ता पहली प्रेसिडेंसी डिक्लेयर हुई थी। अगला देखो, निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट ने राजा राम मोहन राय को अपने दूत के रूप में लंदन भेजा था? Alamgir second, Shah Alam second, Akbar second, Bahadur Shah द्वितीय। बताइए। ये तो बहुत आसान सवाल है, DSSSB में तीन चार बार पूछा गया है, है ना, तो बीपीएससी में भी आया हुआ है। तो आंसर क्या हो जाएगा? अकबर सेकंड। राजा राम मोहन राय उनका केस लड़ने के लिए लंदन जा रहे थे, पेंशन का केस था, तो राजा की उन्होंने क्या दी थी, टाइटल दी थी। नेक्स्ट है, मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर के बारे में कहा जाता था कि उसके साम्राज्य की सीमा थी। ठीक, बीपीएससी में पूछा हुआ सवाल है कि बहादुर शाह जफर के साम्राज्य की जो सीमा थी, चांदनी चौक से पालम तक, दिल्ली से बिहार तक, पेशावर से बिहार तक, पेशावर से वाराणसी तक, उपर्युक्त में कोई नहीं या उपर्युक्त में से एक से अधिक। उपर्युक्त में से एक से अधिक, बताओ।
अब देखो यहां पे एक बात समझ लो, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई, उपर्युक्त में से कोई नहीं। क्यों? क्योंकि मुगल बादशाह की सीमा चांदनी चौक से पालम तक थी, यह बात उस समय के इतिहासकारों द्वारा की गई है, पर यह बात बहादुर शाह जफर के बारे में की गई है, इस बात का कोई प्रमाण नहीं मिलता। यह बात उत्तर मुगलवर्ती सम्राटों के बारे में कही गई है, बहादुर शाह जफर से भी पहले के जो सम्राट थे उनके बारे में कही गई है। तो स्पेशली बहादुर शाह जफर के बारे में कही गई हो, यह बात कहीं नहीं लिखी है। इसीलिए जब बिहार के पीसीएस के एग्जाम में एक क्वेश्चन आया बीपीएससी में, तो पहले जो आंसर की आई उसमें ऑप्शन नंबर ई दिया गया था और बाद में इस सवाल को क्या कर दिया गया, हटा दिया गया, निरस्त कर दिया गया। वैसे इस सवाल का जो सही आंसर है वो क्या है, नन ऑफ the above. ठीक है, चलिए, पुर्तगालियों की पहली फैक्ट्री भारत में कहां स्थापित की गई थी? सूरत, गोवा, कालीकट, चंद्रनगर, उपरोक्त में से कोई नहीं या उपरोक्त में से एक से अधिक। पुर्तगालियों की पहली फैक्ट्री। देखो बीपीएससी क्यों चैलेंजिंग बन जाता है, आधे से ज्यादा लोग काहे घबराने लगते हैं, क्योंकि आपकी आदत है आंसर ढूंढने की, आप ऑप्शन नंबर ई तक पहुंचते ही नहीं है। आपकी आदत है पहले चार में ही आंसर ढूंढने की। सर प्लीज बता दीजिए क्या करूं, सोशियोलॉजी सेकंड पेपर कैसे तैयार करूं? बेटा बैच ज्वाइन करो, पढ़ाई करो, और क्या बताएं। अब हमारा सब्जेक्ट तो रहा नहीं है सोशियोलॉजी। सोशियोलॉजी वाली जो टीचर है उनकी क्लासेस देख लो, देख लो उन्होंने क्या स्ट्रेटजी बताई है। अब देखो थर्टी का ए दे रहे हैं, जबरदस्ती का आंसर आ रहा है। वो पूछ रहा है पुर्तगालियों की पहली फैक्ट्री। तुमने पहले दिन मैराथन क्लास में ही पढ़ा था कि पुर्तगालियों ने अपनी पहली फैक्ट्री कोचिन में बनाई थी, कोचिन में बनाई थी। यहां कहीं कोचिन है नहीं ऑप्शन में, तो आंसर क्या होगा, उपरोक्त में से कोई नहीं। सही आंसर क्या हो जाएगा, कोचिन में बनाई थी। ठीक है, बीपीएससी के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं वो मैं आपको एक क्लास में सॉल्व करा देता हूं। अब एक बात सुनिएगा, नेक्स्ट आपकी जो क्लास होगी ना, नेक्स्ट आपकी जो क्लास होगी वो 10 तारीख को होगी, टेंथ फरवरी को होगी, शाम को 6 बजे। उसके अंदर मैं मॉडर्न इंडिया की BPSC modern India बीपीएससी के जितने भी पीवाईक्यूज आए हैं अठारह के विद्रोह से पहले वाला जितना भी टॉपिक है उन सबको एक क्लास में करा दूंगा, ठीक है। और वो आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिलेगी, तो आप छह बजे उसको देख लीजिएगा। कल और परसों दो दिन एप्लीकेशन पे जो क्लास हुई है उसका प्रीमियर होगा पेड क्लासेस का, वो देख सकते हैं। जो लोग बैचेस ज्वाइन करना चाहते हैं, मैं फिर बता रहा हूं उनको, बैच आप तभी ज्वाइन करिएगा जब आप लाइव एंड रिकॉर्डेड देख सकते हो, खासकर मेरी क्लास, क्योंकि जो एमसीक्यू फॉर्म में स्टार्ट होगा रिपीटर्स बैच में वो मेरा बाद में होगा, उससे पहले आप रिकॉर्डेड लेक्चर सारे देख जाइएगा, ठीक है। तो कोड आपको लगाना है वाई सेवन नाइन थ्री, तो आप जाकर रिपीटर्स बैच में अपने आप को इनरोल कर सकते हैं, ठीक है। Y seven nine three code लगा दीजिएगा, प्राइस भी मेरे ख्याल से कम ही होगी रिपीटर्स की। ये TRE nine to ten वाले में देख लीजिएगा, है ना, नाइन टू टेन वाले में देख लीजिएगा। ये रहा TGT social science repeaters batch, इसमें आ जाइएगा, लाइव एंड रिकॉर्डेड क्लास है, जैसे इंडियन नेशनल मूवमेंट की रिकॉर्ड मिल जाएगी, वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ा रखा है उसकी रिकॉर्डेड मिल जाएंगी, ठीक है। बाकी इंडियन हिस्ट्री को एमसीक्यू फॉर्म में कराऊंगा, है ना। ये आप जुड़ सकते हैं, इस नंबर पे कॉल कर लीजिएगा, कोई डाउट हो तो इस नंबर पे कॉल कर लीजिएगा, ठीक है। और इसकी जो प्राइस भी कम करवा दी गई है, तो इसमें अगर आप बाय नाउ का ऑप्शन क्लिक करेंगे और आप कोड लगाएंगे क्या, Y seven nine three, Y seven nine three apply कर दीजिए, ये आपकी प्राइस पड़ जाएगी पंद्रह सौ रुपये की, ठीक है। Y seven nine three code लगा देना, प्राइस क्या पड़ जाएगी, फिफ्टीन हंड्रेड की प्राइस पड़ जाएगी। जाके चुपचाप इनरोल करो, रिकॉर्डेड लेक्चर देखना शुरू करो जल्दी जल्दी, और फिर बाद में एमसीक्यू फॉर्म में प्रैक्टिस करेंगे इसमें, ठीक है। चलो फिर अब दस तारीख को क्लास में मुलाकात होगी, ध्यान रखना अपना, टाटा बाय बाय, नमस्कार।